Everyone, welcome to the channel eoffice vlog. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उन इंस्ट्रक्शंस के बारे में जो Finance Department Haryana ने September महीने में इशू की हैं। अगर आप इन इंस्ट्रक्शंस को डाउनलोड करना चाहते हैं तो Finance Department Haryana की वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां से इनको डाउनलोड कर सकते हैं। जो सबसे पहली इंस्ट्रक्शन इशू हुई थी September महीने में, वो रिजल्ट है हरियाणा स्टेट अकाउंट सर्विसेज का लोकल ऑडिट डिपार्टमेंट कैडर का। तो जिन्होंने भी लोकल ऑडिट डिपार्टमेंट में एसएएस का एग्ज़ाम दिया था वो ये रिजल्ट देख सकते हैं, और जिन्होंने लोकल ऑडिट डिपार्टमेंट से अलग एसएएस का एग्ज़ाम देना है वो भी देख सकते हैं कि किस तरीके से आपका रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। इसमें सब्जेक्ट और सिलेबस सेम है लोकल ऑडिट डिपार्टमेंट के लिए भी और जो दूसरे एम्प्लॉयज़ हैं जिन्होंने एसएएस का एग्ज़ाम देना है उनके लिए भी। तो ये रिजल्ट है लोकल ऑडिट डिपार्टमेंट के एचएसएस एग्ज़ाम के लिए। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो रिवाइज्ड एसीपी स्केल है हरियाणा पुलिस सर्विसेज के लिए। जो हरियाणा पुलिस सर्विसेज के एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए एसीपी स्ट्रक्चर को रिवाइज कर दिया है गवर्नमेंट ने। ये आप देख सकते हैं कि किस पोस्ट के ऑफिसर के लिए क्या रिवीजन या मॉडिफिकेशन की गई है एसीपी लेवल में। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो है bills under right to service act. ये इंस्ट्रक्शन पहले भी इशू की गई थी Finance Department के द्वारा और इन्फॉर्मेशन मांगी थी कि जो bill right to service act के तहत आते हैं उनकी इन्फॉर्मेशन भेजी जाए ताकि उनको जल्दी से जल्दी पास किया जा सके ट्रेजरी के द्वारा। ये इन्फॉर्मेशन अभी तक कई डिपार्टमेंट्स ने नहीं भेजी है, तो इस फॉर्मेट में ये इन्फॉर्मेशन भेजी जानी है। ईमेल के थ्रू ये इन्फॉर्मेशन सेवन डेज के अंदर अंदर मांगी है Finance Department ने। तो अगर आपके डिपार्टमेंट में भी राइट टू सर्विस एक्ट के तहत कोई सर्विसेज हैं जिनके बिल बनते हैं ई सैलरी के थ्रू, तो ये इन्फॉर्मेशन आप भेज दें। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो है कंपोजिट ट्रांसफर ग्रांट से रिलेटेड। कंपोजिट ट्रांसफर ग्रांट का आपको पता भी होगा कि जब एक एम्प्लॉय का पब्लिक इंटरेस्ट में एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में ट्रांसफ़र किया जाता है और वो अपना घर शिफ्ट करता है जहां पर उसका ट्रांसफ़र हुआ है उस डिस्ट्रिक्ट में, तो उस एम्प्लॉय को कंपोजिट ट्रांसफ़र ग्रांट दी जाती है टीए रूल्स के तहत। इन रूल्स में प्रोविज़न है कि हर साल पाँच परसेंट की इंक्रीज होगी कंपोजिट ट्रांसफ़र ग्रांट में। जो हमारे टीए रूल्स हैं उनके अनुसार हर एक अप्रैल से ये पाँच परसेंट की इंक्रीमेंट अलाउ की जाएगी। इसके बाद एक इंस्ट्रक्शन आई थी एक एक दो हज़ार उन्नीस को, उसमें गवर्नमेंट ने सिर्फ ये लिख दिया था कि फाइव परसेंट की इंक्रीज होगी हर साल। तो कुछ डिपार्टमेंट्स ने ये इंक्रीमेंट है जो ये इंक्रीज है फाइव परसेंट की, ये एक जनवरी से देना स्टार्ट कर दिया था। तो इसमें क्लैरिफिकेशन दी है Finance Department ने कि ये जो एवरी ईयर लिखा है एक एक दो हज़ार उन्नीस की इंस्ट्रक्शन में, ये एक अप्रैल से ही लागू होगा और जिन भी डिपार्टमेंट्स के द्वारा एक जनवरी से अप्लाई करके ये बढ़ा हुआ पाँच परसेंट का रेट दिया गया है कंपोजिट ट्रांसफर ग्रांट में किसी भी एम्प्लॉय को, तो उनसे इसकी रिकवरी की जाए पाँच परसेंट जो एक्स्ट्रा दिया गया है उसकी। और ये पाँच परसेंट जो एक्स्ट्रा है ये एक अप्रैल से ही बढ़ाया जाएगा हर साल, एक जनवरी से नहीं बढ़ाया जाएगा। तो ये क्लैरिफिकेशन है कंपोजिट ट्रांसफर ग्रांट से रिलेटेड।
इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो हाउस बिल्डिंग एडवांस से रिलेटेड है, जो हम अब पंजाब नेशनल बैंक के थ्रू लेते हैं, जो डिपार्टमेंट के लोन थे। इसमें पंजाब नेशनल बैंक ने गवर्नमेंट से पूछा था कि अगर कोई एम्प्लॉय है और कोई प्लॉट उसकी वाइफ के नाम पर है या फिर किसी और फैमिली मेम्बर के नाम पर है तो उसको एच बी ए ग्रांट किया जा सकता है या नहीं। तो इसमें गवर्नमेंट ने क्लैरिफिकेशन दी है कि एच बी ए केवल तभी ग्रांट किया जाएगा जब जो प्रॉपर्टी है वो या तो एम्प्लॉय के नाम पे हो या फिर एम्प्लॉय और उसके स्पाउस के नाम पे जॉइंट ओनरशिप हो। मीन्स उस प्रॉपर्टी के दोनों ओनर होंगे तभी ये दिया जाएगा। अगर सिर्फ उसकी वाइफ या फिर कोई भी फैमिली मेम्बर प्रॉपर्टी का ओनर है तो उस केस में एच बी ए डिपार्टमेंट के थ्रू ग्रांट नहीं किया जाएगा। अगर आपको भी किसी एम्प्लॉय को एच बी ए ग्रांट करना है तो इसका ध्यान रखें। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो एच के आर एन से रिलेटेड है। इसमें Finance Department ने बताया है कि एच के आर एन सेल में जो फ्रेश अपॉइंटमेंट से रिलेटेड केसेस हैं वो प्राप्त हो रहे हैं, लेकिन जो केसेस प्राप्त हो रहे हैं वो ई पोस्ट पर और एच आर एम एस पर जो पोस्ट की डिटेल एंटर की गई है डिपार्टमेंट्स के द्वारा उसके अनुसार नहीं है। तो Finance Department ने इन इंस्ट्रक्शन के तहत कहा है कि ई पोस्ट में जो भी डाटा है उस डाटा को अपडेट किया जाए और उसके अनुसार ही प्रपोजल भेजा जाए एच के आर एन को फ्रेश अपॉइंटमेंट से रिलेटेड। इसमें Finance Department ने कहा भी है कि जो प्रपोजल है डिपार्टमेंट्स का वो तभी एंटरटेन किया जाएगा जब उनकी जो इन्फॉर्मेशन है ई पोस्ट मॉड्यूल और एच आर एम एस में उनका जो एक्चुअल डाटा है वो फाइनलाइज हो जाएगा, तभी इनको एंटरटेन किया जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो कॉस्ट एस्केलेशन से रिलेटेड है। इसके बारे में पहले भी इंस्ट्रक्शन प्राप्त हुई थी कि जो भी गवर्नमेंट के कंस्ट्रक्शन के वर्क हैं उसमें किसी भी प्रोजेक्ट को अगर कॉस्ट एक्सकेलेशन किया गया है और दस परसेंट से ज़्यादा किसी को अगर बढ़ाया गया है तो उसके बिल पास नहीं होंगे ट्रेजरी से जब तक कि गवर्नमेंट की अप्रूवल ना ली जाए। अब गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि जिन भी प्रोजेक्ट में दस परसेंट तक की एस्केलेशन है उनको पास कर दिया जाए और ये लेटर Finance Department ने सभी ट्रेजरी ऑफिसर्स को भेजा है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो डेपुटेशन से रिलेटेड है। इसमें Finance Department ने बताया है कि कई डिपार्टमेंट्स में जो एम्प्लॉय डेपुटेशन पर हैं उनको पाँच साल से ज़्यादा हो चुका है और उसके बारे में इंफॉर्मेशन Finance Department के पास नहीं है। तो ये दो परफॉर्मे दिए हैं Finance Department ने। इसमें इंफॉर्मेशन मांगी है उन एम्प्लॉयज़ की जो डेपुटेशन पर हैं दूसरे डिपार्टमेंट्स में। ये इन्फॉर्मेशन ईमेल के थ्रू दस दिन के अंदर अंदर Finance Department को भेजी जानी है। डेपुटेशन के बारे में आपको पता भी होगा कि तीन साल तक की डेपुटेशन के लिए जो डिपार्टमेंट का एचओडी है वो कॉम्पिटेंट है। उसके बाद अगर एम्प्लॉय की जो डेपुटेशन है वो दो साल और बढ़ाई जाती है, मीन्स पाँच साल तक की उसकी डेपुटेशन की जाती है, तो उसके लिए ए सी एस कॉम्पिटेंट है। और अगर पाँच साल के बाद भी किसी एम्प्लॉय को डेपुटेशन पर रखा जाता है तो उसके लिए Finance Department की परमिशन लेनी ज़रूरी होती है। और ये Finance Department के पास ये इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है, इसलिए Finance Department ने ये इन्फॉर्मेशन मांगी है।
तो अगर आपके डिपार्टमेंट में भी कोई ऐसा एम्प्लॉई है जिसकी डेपुटेशन पाँच साल से ज़्यादा की हो चुकी है तो उसके बारे में इन्फॉर्म करें Finance Department को और उसको डेपुटेशन बढ़ाने से पहले Finance Department की परमिशन ज़रूर लें। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो ई पोस्ट से रिलेटेड है। इसमें Finance Department ने ई पोस्ट पर जो सैंक्शन पोस्ट हैं और जो वैकेंट और फील्ड पोस्ट हैं, उनकी इन्फॉर्मेशन मांगी है। और अभी एच के आर एन वाली इंस्ट्रक्शन के बारे में जो मैंने आपको बताया था कि एच के आर एन पर अगर किसी को फ्रेश अपॉइंटमेंट करवानी है किसी डिपार्टमेंट को तो उस पर कार्रवाई तभी होगी जब ये डाटा फाइनल हो जाएगा। इस इंस्ट्रक्शन के साथ Finance Department ने लिस्ट अटैच की है, जो सैंक्शन और वैकेंट और फील्ड पोस्ट हैं, ये आप देख सकते हैं, सभी डिपार्टमेंट्स की है ये लिस्ट। अब सभी डिपार्टमेंट्स को ई पोस्ट पर ये कंफर्म करना है कि उनके डिपार्टमेंट की ये जो लिस्ट है, जो डिटेल है, वो ठीक है या नहीं। इस टाइप का सर्टिफिकेट एचओडी को अपलोड करना है। ये सर्टिफिकेट भेजने के बाद Finance Department को कंफर्म हो जाएगा कि ये जो लिस्ट है, जो डिपार्टमेंट के द्वारा फिल की गई है, ये ठीक है। और उसके बाद ही आगे की कार्रवाई हो पाएगी एच के आर एन पर भी। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो डेपुटेशन से रिलेटेड है। इसमें जैसे कि मैंने आपको अभी पहले बताया था कि Finance Department ने इन्फॉर्मेशन मांगी है जो एम्प्लॉय पाँच साल से ज़्यादा की डेपुटेशन पर हैं उनकी। और यहाँ पर जो ये इंस्ट्रक्शन आई है, इसमें जो टेक्निकल बोर्ड है, उसमें जो टीचर्स डेपुटेशन पर थे, उनकी डेपुटेशन को Finance Department के द्वारा कैंसिल कर दिया गया है। और उनकी डेपुटेशन को कैंसिल करने के बाद इस फॉर्मेट में दोबारा से इन्फॉर्मेशन मांगी गई है Finance Department के द्वारा। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है, वो फंड ट्रांसफ़र से रिलेटेड है। डिपार्टमेंट्स में डीडीओ का एक बैंक अकाउंट होता है जो डीडीओ के नाम पर ओपन होता है। तो जिन भी डिपार्टमेंट्स ने अपने बजट से पैसा निकालकर डीडीओ के बैंक अकाउंट में डाल रखा है तो उसके बारे में Finance Department ने इन्फॉर्मेशन मांगी है कि वो जो पैसा है वो यूटिलाइज हो चुका है या नहीं, उसके बारे में सर्टिफिकेट देना है डीडीओज को। ये इन्फॉर्मेशन Finance Department ने इसलिए मांगी है कि कहीं डीडीओ के बैंक अकाउंट में वो पैसा ब्लॉक हुआ ना पड़ा हुआ हो, कि ना ही वो यूज़ हुआ हो और ना ही वापस हेड में डलवाया गया हो, तो इन्फॉर्मेशन भेजी जानी है। उसके बाद जो September महीने की लास्ट इंस्ट्रक्शन है वो पेंशन बैंक से रिलेटेड है। आप सभी को पता भी होगा कि गवर्नमेंट ने कुछ बैंक्स को ऑथराइज किया था पेंशन डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। ये वो बैंक्स हैं। इनमें से जो सिंडिकेट बैंक था उसको केनरा बैंक के साथ मर्ज कर दिया गया था गवर्नमेंट के द्वारा। तो अब Finance Department ने सिंडिकेट बैंक की जगह केनरा बैंक को ऑथराइज कर दिया है पेंशन डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। तो ये इंस्ट्रक्शन इससे रिलेटेड हैं। इसके अलावा किसी इंस्ट्रक्शन का अगर आपको पता है जो September महीने में इश्यू की गई है और जो हमारे काम की है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।